Hello Friends, आज हमारे पास हिटैची का एक vacuum cleaner है जो चालू नहीं है। तो चलिए इसे हम खोल के देखते हैं कि क्या प्रॉब्लम है। और अगर इस तरह की प्रॉब्लम कभी आपके vacuum cleaner में भी हो जाए तो आप उसे अपने घर पे किस तरह से चेक कर सकते हैं और ठीक कर सकते हैं, आइए देखते हैं। सबसे पहले हम इसके नीचे का सब स्क्रू खोल लेते हैं। यहाँ पर ये छः स्क्रू है, आप देख सकते हैं। पहले इसे खोल लें। चलिए मैं जल्दी जल्दी खोल लेता हूँ। मैंने सारे स्क्रू निकाल दिए हैं और अब हम इसे ओपन करते हैं। देख लेते हैं कि अंदर क्या प्रॉब्लम है। इसको आराम से बिल्कुल निकालें। कभी-कभी बहुत माइनर सा प्रॉब्लम होता है इसमें, जिसके लिए रिपेयरिंग की दुकान पर ले जाकर ठीक करवाने से बेहतर है कि आप खुद अपने घर पे इसे खोल के एक बार ज़रूर चेक करें। हो सकता है कहीं कोई वायर लूज़ कनेक्शन हो और निकल गया हो, या फिर कोई वायर जल गया हो। इस तरह का प्रॉब्लम आम बात है और ज़्यादातर छोटे-छोटे टूल्स में, मशीनों में यही प्रॉब्लम होता है। देखिए, इस vacuum cleaner में ये वायर निकला हुआ है। हो सकता है ये वायर अभी खोलने में निकल गया हो या फिर पहले से निकला हो जिसकी वजह से ये बंद हो गया मशीन। चलिए, इस वायर को जहाँ से निकला है वहाँ तो हम डालेंगे ही, लेकिन उससे पहले हम इसका वायर और स्विच वगैरह चेक कर लेते हैं, फ्यूज़ भी चेक कर लेंगे ताकि कंफर्म हो जाए और दोबारा इसे ना खोलना पड़े। वायर और स्विच वगैरह की continuity चेक करने के लिए हमारे पास मल्टीमीटर है। अगर आपके पास मल्टीमीटर नहीं है तो आप सीरीज़ बल्ब से चेक कर सकते हैं, और अगर आपके पास सीरीज़ बल्ब भी नहीं है तो फिर आप सिर्फ एक टेस्टर की मदद से वायर की continuity चेक कर सकते हैं। line tester से वायर की continuity किस तरह से चेक करते हैं, इस पर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखा है। आप चाहें तो उस वीडियो को देख सकते हैं। उस वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ये मैंने मल्टीमीटर को continuity में डाल रखा है और सबसे पहले आप वायर चेक कर लेते हैं। ये देखिए, फेस वाला वायर में continuity मिल रहा है, आप यहाँ पे मीटर में भी देख सकते हैं। और अब न्यूट्रल वाला वायर भी चेक कर लेते हैं। न्यूट्रल वायर भी ओके है। यहाँ पर देखिए मीटर में continuity बता रहा है, यानी हमारा वायर ओके है। और अब हम इसका स्विच चेक कर लेते हैं पहले, और स्विच भी ओके है। ये देखिए, यहाँ पर ऑन करने पर continuity बता रहा है, ऑफ करने पर बंद हो जा रहा है, यानी हमारा स्विच और वायर दोनों ओके है। इसके अलावा इसमें एक फ्यूज़ है, हम उस फ्यूज़ को भी चेक कर लेंगे। ये देखिए, ये फ्यूज़ है, फ्यूज़ को कवर किया हुआ है इसलिए हम उसे मीटर से टच नहीं कर पाएंगे। तो ये फ्यूज़ का वायर जहाँ जा रहा है वहाँ पर हम मीटर रख लेंगे, और दूसरा वायर ये स्विच से निकल रहा है तो हम स्विच में एक मीटर रख लेंगे। और इसमें भी continuity बता रहा है, यानी हमारा फ्यूज़ भी ओके है। अब ये कंफर्म हो चुका कि हमारा वायर, स्विच और फ्यूज़ ओके है, और ये वायर बाहर आने की वजह से ही बंद हो गया था। तो चलिए हम इस वायर को इसके जगह में डाल देते हैं। इसका जगह है मोटर में ही एक दूसरा प्लग, और मैंने इस वायर को प्लग में डाल दिया है। और अब हम इसे क्लोज़ करना है। क्लोज़ करते वक्त हमें थोड़ा वायर का ख्याल रखना पड़ेगा, वायर कहीं मोटर के आसपास में ना रह जाए, नहीं तो वायर दब जाएगा। इसको क्लोज़ करने के लिए यहाँ पर इसका एक मार्किंग है, आप इसको देखेंगे तो आप आसानी से इसे बंद कर पाएंगे। ये देखिए, ये जो सामान है इसका कट यहाँ पर है, ये उसमें डालेंगे तो ये बाकी सब बराबर मिल जाएगा, इसका स्क्रू और होल सब बराबर मिल जाएगा। तो इसे ध्यान में रखकर ही बंद करें। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।